असलाम अलेकुम स्टूडेंट्स आज यसी शुरू करागे जदीद शाहिरी नमी शाहिर एदे कुल छे टॉपिक्स केंजी पहले तेन टॉपिक्स जदीद शाहिरी देने यानि मौडरन पोईम जिनों फ्री वर्स असी कहने है पहले तेन टॉपिक्स हो ले चोथे नमबर ते टॉपिक्स मवाते ओ इननाल नहीं है यानि पहले तेन टॉपिक्स आपस चेकर रफ्त होएगा यानि जदीद नजम दे शाहिर ने तेनों ही चोथा शाहिर मवाते ओ इनने तो अलागे उनने जदीद शायरी या नवी शायरी टापिक दान बानते राक लिता है लेकिन उो कौमी शायरी है सारी और कदीम पुरानी शायरी यह यह नि पुरानी शायरी तो पुराद पाप अधन नज्म ज़्यादा उदे वेचे लिख़ी गई यह ein मोज़वात भी सारे कौमी मोज़वात ने इसे तरह एंडविट जड़े दो टापिक ने ओ घजल दे टापिक्स ने पीर फजल गुजराती दी घजल कोई ते दूसरा रौफ शेफ दी घजल कोई लिएज आसी पहले जड़े टापिक पढ़ागे तेन टापिक ने नजम दे टापिक ने अगवाई किताब सफा नंबर 172 सब्तो पहला शायर एमद राही इनदी किताब दना तरेंजन अच्छा जी किताब दा दसन दो पहले थोड़ा जएदा तारफ वेख लईए जदे भी थोड़ी ज़ी नजम दे भी मुक्तसर गल कर लईए और आगाल तुसी जड़ा नजम बारे दो चार गला दसागा एद उसी अगले दो टापिक पेज़ भी वोड़ करोगी जदीद पंजाबी नजम बेच सब तो पहला ना शरीफ को जाही दाए वैसे दे सलेबस बेच शरीफ को जाही नो भी शामिल होना चाही दा जी क्योंकि सब तो पहला शायर एसी उन्हा नो कलेम करने हैं CSS दे पुराने स्लेबस वेच शामिल भी सी लेकिन 2015 में जदो चेंज होया श्रीफ कुझाई कार दिता गया और उना दी दूसरी किताब क्रिटे सेजम दी चातियां स्लेबस वेच शामिल कार दिती गई बारहाद उसी याद रखना अब्जेक्टिव दा स्वाल भी जे नमी पंजाबी नजम दा सब तो पहला शायर कौन है शरीफ कुझाई उना अपनी पहली नजम वान दा भूटा उननी सो अठती नू लिखी सी नजम दा ना भी पूछ सकता जी उननी सो अठती वेच अनजम पृइत लड़ी रिसाल्हा गुरमुखी दा रिसालह सी आगे लिख्या होया गुरमुखी वेच पृइत लड़ी रिसाले वेच छपी सी ते आजगल ऐन नजम ओना दे परागे यनि नजम दे मजमुए जगराते वेच शामेले जगराते किताब पहली वारी उन्नीसो अटवेजानू लोदेआना तो छपी सी इंडियन पजाब तो गुर्मोखी वेच नमी नजम दा दूसरा शायर एमद राई है एमद राई साब दा मजमुवा क्या में पाकिस्तान तो बाद 1925 विच शाया होया एमद राई साब अमरत सार्तों सी माइग्रेट करके 1927 विच लहुर आए नजम देते दूसरे शायर ने क्याम पाकिस्तान पड़न तो बाद सबतों पहला जदीद मजाबी नजम दा जड़ा मजमुवा चपया और एमद राई साब दा त्रेंजन सी लिच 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 काफिया, सुल्तान बाहुदी, सी हर्फी, बाकी दीगर सारी असनाफ नो सी नज्म कह सकने हैं, साड़े को जड़ा नज्म ता कॉंसेप्ट है, उदे तो मुराद है पाबंद नज्म, पाबंद नज्म की हो दी है, उदे वेच शायर, रदीब और काफिये दा एक तमाम करता सी, लेकिन अंग्रेजान दे असर नाल जड़ी जडीद या मौडरन पोईम या फ्री वर्स जेन हो सी कहने हैं, जदो इस इलाके वेच आई सेकंड वर्ड वार्दे नेडे तेडे, 1936 तरकीपसन तहरीक आई और इस अरसे वेची जायातर तहरीका नावल वी, अफसाना वी, शार्ट स्टोरी वी, पोईम वी, मौडरन पोईम वी, फ्री वर्स वी, ब्लैंक वर्स वी, ऐस सारिया चीजां अंग्रेज दे असर नाल साड़ेकोल आई या फरिकी सी, साड़ेकोल पहले तो मौजूद नजम पाबंद नजम सी, अगरेज दे असर नाल जड़िया नजम आई या ओधिया दो किसमा ने, यह जी क्या लोग नजम दिया दो किसमा ब्लैंक वर्स ते फ्री वर्स, ब्लैंक वर्स तो मुराद मौर्रा नजम, मौर्रा जबान दा लख से जदा मतला पे नंगा ऐसी नजम जड़ी रदीफ और काफिये तो नंगी सी लेकिन उते सारे मिस्रे बराबर हूंदे सी काली की यह जदीद नजम की सी जदे विच रदीफ काफिया नहायद जरूरी समझिया जानदा सी मुर्रा नजम वेच रदीफ और काफिये नो फालतू चीज समझ के खतम कर देता गया और किया गया कि बाज़ वकात शायर नो सूटे बल काफिया नहीं मिलता तो अपनी गल सही तरी के नल नहीं कार सकता लेहाद रदीफ और काफिये दी कोई जरूरत नहीं शायर उदे बगयर भी नजम लिख सकता है लेकिन उन्हों नजम दे सारे मिस्रे वजन वेची या बैर वेची या पराबर लिखने हों गे इस तो बाजनी दूसरी किसम आई जिन्हों फ्री वर्स दना दिता गया उदे विच एमी पाबंदी जरा मुश्कल महसूस होई कि शायर खामखा हर मिस्रा क्यों एक बड़ाबर लिखते अगर उदी गालबात एक लफज नाल पूरी हो जाए उस मिस्रे वेच उनों एकी लफज लिखना चाहीदा है दूसरे मिस्रे वेच अता मिस्रा लिख ले तीसरा मिस्रा पूरा लिख लगे जस तरह जिन्हे लफजा नालोदी गाल पाण जाए उदा माफियो जमीर बियान हो जाए उस तरह वड़ी सहुलत नाल जस तरह चाहे रदीव काफिय दी पाणदी तो बगैर वजन दी पाणदी कीतिया बगैर जो चाहे लिखता जाए इस नजम नो फ्री वर्स किया गिया यानि हर तरह दी पाणदीया तो आजाद असी जड़ी आ नजमा पढ़ा गे एदे विज कोज पाबंद नजमाने, कोज मुर्रा नजमाने, ते कोज अजाद नजमाने जी एमद राई साफ दा तारफ उससे तरह यह मैं तो नो पहले क्लासिकल शायरा विज दस्या सी के तुसी फोकस करना है सिर्फ पहले 5-6-7 लाइन्स होते हैं दा भी यह होई तारफ लिखना है, दूसरा जड़ा पैराग्राफ मैं पढ़ देना हमाँ, दस देना हमाँ, इदे विचो अब्जेक्टिम दे सौाल कुछ है जासर देने मसलिन अहमद राई साफ अमरत सार तो बिलॉंग कर दे सी, 1923 नु पैदा होई इना अबबाजी दा ना खाज़ा अब्जेश सी और इना दे वालत साफ शाला वेचन दा कम कर दे सी अहमद राई दे तेन ना आने जी, असल ना इना दा गुलाम अहमद सी, बाद वेच फिर मुर्शद दे कहन दे तबदील कीता गया और ओना फुर्शीद अहमद रखिया गया लेकिन इना उह भी ना पसंद नहीं आया और इना अपना कलमी और अज़वी ना अहमद राई र अहरीकां दे सरगरम कार कुंसी इस वस्ते ना नो कालजी में चो कर देता गया इना तालीम चट गे अपने अपा जी नाल कारोबार शुरू कर देता और उनी सो संदाली वेच पाकिस्तान बढ़िया ते ए माइगरेट करके एथे आगे जी एथे आगे इना ने शायरी शुरू कर देती जरिया मुआश्टी खातर एथे रकीपसान तारीक दार साला सी उनी सो पजा एक मेंजा वेच शुरू होया सी सवेरा एदे अडीटर बढ़ गे कुई साल दो साल तक एदे अडीटर थे लेकिन बड़ी तफ जाब सी उस तो फिल्मी गीद और नजमा लिखने हैं शुरू कर देती इना ने कुछ फिल्माने गीद लिखें कुछ एक दो फिल्माने स्क्रिप्ट लिखें जेती बज़ा तो काफी शुरत हासल हुई लेदा एडीटरी चाटके मुस्तकिल तोर ते उनीस सो चुरेंजानों फिल्मी दुन कर लिया और फिल्मी गीद लिखने शुरू कर देते मारूफ पाकिस्तानी फिल्म फीर रंजा जिदे हीरो ते हिरोईन फिर दोस ते इजास मैं वारस्या वाले टापिक जी तो अनुझे इस मूवी दा हवाला देता सी उदे विच गीद और स्क्रिप्ट एमद राई दा लि अध्वी गाने आदा एक अध्वी वो गामो मर्तबा और पता लग दा है कि वाके ही किसे शायर ने या किसे बड़े शायर दे तखलीग ने एमद राई साव ने पाकिस्तान पनंतोबाद शायरी की ती उनिसो पुमिजा विच मजमूआ भी छपुआया दो हजार दो विच वोट हो एसी और मियानी साव कबरिस्तान लाउर विच दफनने तरे जन दा वेरवा यानि किताब बारे दो गलाँ नवी नजम दे अब्तदाई शायर जन दा मजमूआ सब तो पहला मजमूआ मनिया जान दा है उनीसो बविजा विच शाया होया और एदा देबाचा प्रीफेस अर्दू दे मारूफ शायर एमद नदीम कास्मी साव ने लिखिया और देबाचे दा टाइटल उनवाने एक दो गलाँ इसे तरह फलैब को किताब दे अंदर जड़े डस्ट कवर होंदा है डस्ट कवर अंदर फोल्ड कीता होंदा है और ओदे किसे दूसरे बंदे को लोग किताब दे बारे तहरीर लिखवाई जांदी ये ओनो फलैब केंदे ने और एक फलैब सादर था सन मंटो दे दूसरा फलैब क्रेशन चंदर ने लिखिया यानि दोनों बड़े ना ने इसे तरह जी किताब नो प्राइड आफ परफार्मेंस में लेया हूनता का एक बुक कई वारी चाप चुकी है और एमद राई दी दूसरी किताब अब्जेक्टिव वस्ते खास दोर्द याद रखना निमी निमी वा हलकी हलकी हवा मठी मठी प्यारी प्यारी हवा एज याद रखो सारे फिल्मी गीत ने जड़े अनने फिल्मा वस्ते काने गीत लिखे सी अनने उकठे करके किताबी सुरत वे चाप लेता और निमी निमी वा उदना हूँ तरिंजन तो की मुराद है शाह हुस्यान दी शायरी विज में तो अंदस्यासी तरेंजन तो मुराद ए दुनिया वैसे लफ़ी मतलब तरेंजन उस संजे वेड़े नू केंदे ने या उस जगा नू केंदे ने या उस कमरे नू केंदे ने जिते ज़वान कुडियां और का के सवाणियां कठे भैंगे चर्खा करति या ने ते चर्खे दी कूउक नल मिठे मिठे गीद गान दिया ने चर्खे दी कूउक यानि आट दास पंद्रावी चर्खे कठे चाल रहे हो ते उना दी जड़ी एक आवाज मिली जुली आवाज बनेगी उनू चर्खेदी कू केंदेने नुसरत पते लिए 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 गाना मी बड़ा मारूफ है सवाल है ना सुन चर्खेदी मिठी मिठी कू माईया में नू यादाम एहमध रही होरा दे मजमुव है तरेंजन तो पढ़गें जड़ी मोजुआती रंगा रंगी याद रखो तरेंजन और्ट रिलेटेट है सिरफ एहमध रही साब ने तरेंजन किताब दा ना क्यों रख्या? क्योंकि एदे विच सारे मोज़ुआत जड़े उना बियान कीते ने, वो औरत बारे या औरत रिलेटेड मोज़ुआत ने, इस पस्ते उना ने इस किताब दा ना भी औरत नाल मखसूस जगा यानि तरेंजन रखिया, इदा क्वेस्टिन किस तरह पुछे गाजी, तरेंजन द पहले दे सांजे पंजाब, बिफोर पार्टिशन जदो, एदोनों पंजाब कठे सी, जदे विच हिंदू से एक मुसल्मान कठे रहने सी, सांजा पंजाब ते हिजरत दा मंजर नामा बियान कीता गयाए, तो अड़ाइस पारे की खियाए, यानि तरेंजन विच सांजे पं समझे लो 50-50 पोइम्स ने, लेकिन दोना दा, पार्टिशन के सवाले नार कीती गई है, और मैं दसका दो अनो, दोना विच है कि इर्तका बखाली देंदा है, इर्तका होंदा है, मतलब पहली सीड़ी तो आखरी सीड़ी वालनों जाना, पहले हिसे दिया नजमा विच अलड मुटियार दे, रुमानी जजबाद, अलड मुटियार यानि नौजवान कुडी, टीनेजर कुड़ियां, जजबाद दी तमसील वेच पंजाब दी खुशाली, रैतल बैतल, रैंड सेंड, प्यार मुबत, अमनो आश्ती दे, रीता रवायतां दा जिकरे, ए ओ मुशाहदा रात्ते हकी की मनजर नामे ने, जिड़े एमद रही ने अक्षी वेखे, अक्षी के में, क्योंकि ओ खुद माइगरेट करके आया सी, और उन्हें उस दोरान, उस तो पहले जाहरे जिसले रहनदा सी, उस वेले भी सांजा पंजाब सी, उस वेले भी कोई तास्व नहीं सी है बिला तास्व हिंदू से एक मुसल्मान सारे कठे रहने सी, लियाजा ओ जो को जो ने वेखिया पहले और जो को जो बाद वेखिया उन्हों किता आपके दो हिसें वेच अलग अलग बियान कीता, लेकिन तमसील, एक्जेमपल, कुडी दी लई, यानि कुडी दे रूप पेश कीता, वो अगे दसना जाएं, उन्हों ने अपने सारे जड़े मुशाहिदात सी, उन्हों बड़ी खैर जानेवदारी नाल, बड़ा अनबाइस्ट हो के, लफजा ना बाना पो आगे, यानि लफजा दे लिबास पहना कर, त्रेंजन दे रूप वेच पेश कार देता केड़े लोग जी जड़े सांजे मजाब वेच रालके रहने सी, जड़े हर तरह दे तास्वाद तो बाला तर और कठे सी, जजबात दी खुबसूरत का कासी इना लफजा मेच कीती गई है, यानि जी समझ लो, कि ऐ जड़ी पोएम छोटी जई दिती है, ऐ त्रेंजन दिये पहले हिस्से दा टाइटल है, अच्छा जी होने नो इस तरह समझो, बिफोर पार्टेशन ऐसी है मिसाला मौजूद सी, कि लोर वेच, अमरत सारवेच, जोसी हाई काल भी है, मुवीज वेखला, वो सिखा नहीं होते हैं, वेच होना ने काफी इस आइड़ी या होते, फिलम फैमली रह रही है, और आपस विच कोई मसला मसाहिल, कोई इशूद नहीं सी है, कोई तास्व नहीं सी है, अच्छा जी जड़ी पहले किताब दा है, इननने पहले हिस्से दा टाइटल रख्या है, जरा नजम वेखो, जो पानिया जी पतनो लंग दा, ओ ना दा पलके, इशित्तो दर्यां तान होंदा है, ओर तो कश्टि न जर्यां दर्यां पार किता जंता है, और उस कष्टिया जिते खड़ियां होंदियाने, उस स्टौप नरु जिते रूप दियाने, उनों पतन केंदेने, जो पानिया जी पतनो लंग दा, पतन या Nils P하게ढ़ी जगा है, ज पानी जड़ा पतन तो गुजर गया ओना अंदा पल के कदी ओ पानी वापस आ सकता है में दस्तों साधे सैटप वे पंजाब दे जोगराफिये दे मताबक मगर जनूब तो शुमाल वाल पानी आ सकता है नो कदी नहीं ओना अंदा पल के पलक के अंदेने सवेर नो यानि नेक् शुमाली साध तो शुमाल वाली जानग तो और पानी दे आ जाएगा लेकिन ओ पानी कदी उलटा वापस नहीं आवेगा बेडी दा पूर कश्ती वेचे जड़ियां सवारियां एक वारी सवार हो उनू पूर के देने गृप कहलो ग्रो कहलो तरिंजन दियां पूरियां तरिंजन वे जड़ियां पूरियां कठियां बैठियां हों कठियां चर्खे करतियां हों फेर ना बैठन अगाल के उन्हानों दोबारा कठे बैणा नसीब नहीं होया तुसी ज़रा इमाजन करो तुसी वेहन जब आके सफर करते हो तो आठारा सीटर वेहने 17-16 हो सवारियां बैठिया हुए ने कदी ऐसा इत्वाक हो सकता है कि तुसी दोबारा वेहन वेज बैठोते हो ओ ओ ओ ऐठारा सवारियां फेर नाल हो नो इंपोसीबड उसी दस्यो तो आए मैटरिक दा कोई स्टूड़न और सी एसास करता है तर तर देनल कलास फैलो लो तक तो अधिनल है बिल्कुल नहीं है ग्रेजूएशन दा नहीं है जबं जबं तुसी अग ज़ाओ कि नमे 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 तालुप बढ़ंगे त्रेंजन दिय मेरे वालत साब ने, मेरे पेरेंट्स ने, मेरे ग्रैंड पेरेंट्स ने, मेरे पैनपरा ने, मेरे दोस्त अबाब ने, रिष्टेदार ने लेकिन एक वक्त आएगा मेरी वालदा अज मेरे नाल नहीं है, मेरे ग्रैंड पेरेंट्स दोनों मेरे नाल नहीं है मेरे वालत साब कालनों नहीं होणगे मेरे पैनपरा नहीं होणगे यार दोस्त नहीं होणगे दोस्त अब आप नहीं होणगे क्यों नहीं होणगे क्योंकि हर कोई अपने अपने वक्त दे मताबिक अपनी अपनी कमेटमेंट दे मताबिक ऐ दुनिया चाड़के आखरत वल चला जाएगा एमद रही साव ने तरेंजन तो मुराद सांजा पंजाब ले आए कि में मसलन सांजा तरेंजन सी जिस तरह हवे ली टाइप का रामेच जड़ियां फैमिली जरेंदियां सी हिंदू भी ये सेख भी ये मुसल्मान भी ये उना तरेंजन सांजा तरेंजन होंदा सी यानि उस तरेंजन वेच मुसल्मान कुड़ियां भी हिंदू कुड़ियां भी सिख कुड़ियां भी बहा की काम कर रही होंदियां सी अच्छा उदे विच मुख्लिफ एज़ियां कुडियां हों दियां सी कुछ ते मैरिट खवातीन हों दियां सी एज़िट खवातीन हों दियां सी कुछ नौजवान कुडियां हों दियां सी कुछ बच्चियां हों दियां सी जड़ियां काम सेख रहें हुंदियां सी हुंदा की सी? एजिट खवातीन या मेरिट खवातीन उना वास्ते हो मुस्तकिल तरेंजन हुंदा सी या नि जड़ियां सोरे कार रह रहें हुंदियां सी क्योंकि सोरा कार ते मुस्तकिल टिकाना है उना वास्ते हो मुस्तकिल तरेंजन सी लेकिन जड़ियां नौजवान और जड़ियां टीनेजर और जड़ियां छोटियां बच्चियां सी उना वास्ते हो मुस्तकिल नहीं सी जवान कुडियां, टीनेजर कुडियां, छोटियां बच्चियां अपनी अपनी एज दे मताबक उस त्रेंजन नो चाट के उना चले जाना सी यानि रुखसत होगे दूसरे कारजलिया जानी आने बिलकुल इसे तरही पार्टिशन तो पहले जड़े हिंदू मुसल्मान से कठे रहने सी आमद राई साब ने ऊना नू एक त्रेंजन दे तौरते के आए फिर उनिस संताली वे तुसी सारे जान दे हो कि और कैसी कडी सी कि ओ ऐसे त्रेंजन उझ्डे ओ ऐसे पूर खतम होए कि बेड़ी दे उस पूर नो और त्रेंजन दे याँ ओना कुडिया नो 1967 तो बाग दोबारा फेर ना बैठन रालके रालके बैणा नसीब नहीं होया उसी YouTube बेखो आम कई चैनल्स पने होए ने ज़दे वेचे 1967 दे जड़े चशम दीद गवार ने उनना दिया रिकार्डेंग नितमे जानके बहुत स्यादा चैनल्स उसी कधी उनना दे मुँठों सुनना लोका ने उनना ने कधी accept उनने भी नहीं कीता है इस चीजस नू ओ ने बटवारा कहन दे निने ओ दाड कहन दे ले ओ ने कोई जंग कहन दे ने ओ नू आजदी निया कुणिया यानि बिफोर पार्टिशन हिंदू, सिक्थ, मुसल्मान जिस तरह कठे राल मेल के रेंदे सी उननों दुबारा रहना नसी एक ना होया और जिड़ा दूसरा हिसा है किताफ़ा दा उननी सो संताली तो बात दा हिसा तुसी इमेजिन करना है उनने टाइटल की दिता है, यानि पहले इसे विच ते हासे, खेट और मजाग है ने जिस पहले कठे सी लेकिन आफटर पार्टिशन, यानि किताब दा दूसरा हिसा जिस तरह उनने इर्टकाई एक वखाया कि ये मिसाला देना उनने टाइटल ही ऐसा दर्दनाग दिता है, डारों विचली कुझ को लावे, तरिंजना चे कौन वाली हो अच्छा जी खाजा गुलाम फरीद दा मिसरा है, गुलाम फरीद मैं रोमा एमे, जे मैं विचली कुझ कता रहा कुझ दा सिंबल पंजाबी शाहिरी वेच बहुत ज्यादा यूज़ गुए है, कुझ की यह, कुझ, C-R-A-N-E, क्रेन, माइग्रेटर परेंदा है, रूस, साइबेरिया तो माइग्रेट करके आनदा है, डवंबर, दिसंबर है दे आन दा मौसम है, क्योंकि ओना दिना, उ परेंदे उड़ेने, माइग्रेट करके, 10-12,000 किलो मेटर सफरते हैं करके, इसाड़ेस इलाके वे चांदे ने, पाकिस्तान है, इसाड़ा जिनूबी, पंजाह वे सारा, और भी इलाके बड़े सभीर थे, क्योंकि एते जड़ा मौल, वो माइनस तक रहनदा है, 0, माइनस, 1, 2, 3, इस तो ज़्यादा नहीं होनदा, ते एह होना दा सूटेबल होनदा टाइम, परेते रुकते ने, और फिर यस फेले मौसम गरम होना शुरूर हो ज़नदा है, मार्च अपरेल में, फिर तुबारा मा पस ज़नदे ने, लेकिन होनदा की ये साड़ा थो दी लोग, अवाम तो अनुपत है, ये शिकार करके खा ज़नदे ने, डारों विछली कुझ गुर्दा में, इदा की कॉंसेट है, समझो ज़रा, डार, कतार नो के ज़नदे ने, या परेंदे जिस पे ले आनदे ने, सो सो या कतारा होनदी, याने, ग्रुप होनदा है, कतार होनदा है, कला कला नहीं होनदा, लेकिन ज़स पे ले जानदे ने, यकीन करो, उस पे ले दो, एक, दो, चार, यानि कतार और डार और ग्रुप खतम हो गया होनदा, क्यों, की होनदा है, शिकार हो जानदा, और इदे तो पीर is the fooled उठी Mael ते विच अगर कोई एक शेकार हो जाए कोई estou tekn Jeew bay देख जाए मर जाए ओ ते दूसरा पेर चाहिव mountain 흥ी बलब देख आपना सफर रहें और ऊदी रहें लेकिन ऑप पिसे हों पदी नहीं लेकिन नेचर ने कुद्रत ने कोई तरीका कार ऐसा रख्या है कि वो पेर जड़ा है अपने पेर दी खाते उस डार नो छाट देंदा है अच्छा जी जिना अब्जर्ब कीता है वो दस्ते ने जिते वो कोई डİG हूँ दिया मरी हूं दिया या शिकार हूँ हूँ दिया ओते यो दा पेर ओते हवा विच मुसलसल दो तेन क्यंटे तक उड़दा रहंदा है और मूं विचोए तहा ही दर्दना के समदी आवास करदा रहंदा है जिने कोई दा कुरलाना कहते ने यह हुई कोई दी कुरलाट ऐसे दसी गई है डारों विच्डी कोई कुरलाए अच्छा जी ओधी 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 कुरलाहट दी वजा कीए तेन वजा ने टैनी वजा डेफिनेट ली ओधा पेर मर गया फी मेल या मेल यानि ओगला रहा गया दूसरी रीजन उन्हें ओधार चाड़ देती यानि या बड़ा बड़ा दोख होंदा है कि उन्हें अपने वतन वापस नहीं जा सकीए यानि डार चाड़न दा दोख और तीसरा जड़ा सब तो बड़ा वतन परस्ती हुग बुल बदनी जैनू कहनदे ने कि उस दोबारा करदी अपने वतन वापस नहीं जा सकीएगा क्या दिने कि उड़दा उड़दा ही अपने उस पार्तर दी याद विछ रूदा रूदा कुर्लाता आखरकार मरजंदा डारों विचली कुझ कुर लाए उन्हा डारों विचली या कुझ या कौन सी जी ओही सी जड़े पैंट प्रा मातरा एक कोई कार वेच एक कोई सेट अप विच रह रहे सी लेकिन फिर ऐसा कोई संताली दा वाक्या पेश आया कि सारे वक्षो वक्ष हो गए और दोबारा वेच उन्हा नू कधी कठा होना नसीब नहीं हो तरिंजना जो गौन वाली हो यानि तरिंजना वेच जड़े जड़े कठीया गामिया सी विफोर पार्टिशन जड़े संजे तरिंजन सी उन्हा वेच उन्हा नू कठा गाना बैना अच्छा गान कीजी जी ओरतां जिसले चर्खा करती है ने तो उनु पता ओरतां चोपनी रह सकती है और या ते कोई ना कोई गालगाप या ना कुझ ना कुझ एक दूसरे नो छेड़ चाड़ या फिर कुझ ना कुझ गामिया रही जाए इस तरह वक्त भी पास हो जानता है और नाल इंजॉयमेंट भी हो जानती है एमद राई दी त्रेंजन वेचे सांजे पजाब दियां रीतां रवायतां आजादी हिजरत विछोडा औरतां दी बेकदरी नवियां व्याई या औरतां दे जजबात इस ता लुटियां सुवाणियां दे हाड़े लोकीता दा रंग रुमानवियत वगएरा सब गोजन इंतहाई गयर जानब दाराना अंदासनाल वियान कीते गए ने सब तो पहला पॉइंट वेखो अच्छा जी पहला पॉइंट जड़ा लंबा है और इस पास ते लंबा है कि एदे वेचो सारा जड़ा है ना ओ इर्तका ओ दस्या गया है यानि सब तो पहली नजब में ही है वे सब तो पहली नजब वेच बेलकुल बेफिकरी वाली जिंदगी पेश कीती गई और छोटी बची तो गाल शुरू कीती गई है यानि जड़ी नजब में या जड़ी आए एदी नौयत की है छोटीया बचीया दे गीत हूं देने किकली ते थाल लोग गीतने जिससरा लोरी, डोला, माया, मुली बगएरा किकली और थाल छोटीया बचीया सब ताठ नौ साल दी बचीया बचीया एदे वेच सब तो पहले उस सब ताठ साल दी बची नोई पेश प्रिजन्ट कीता गया है ओदे जरीए बे फिक्री वानी जिन्दगी दा एक नक्षा के चिया गया है वेखो जरा अजे नमा नमा अंबियानों बूर अंबियान यानि मैंगोज आम दे दरफता होते हैं जिस पेले बूर लगना शुरूर होंता है उस बूर दा बाद वेच फिर फाल बन दा अजे होंता मेच अनचोईया कलिया दे रास थोड़ी ना मुनासब जाईए अजे होंता मेच यानि छोटिया बचिया दे होंता मेच अनचोईया कलिया जोटे उनते हाले तक फिरी दारो में डार अपने पैनपरा और अपने पेरेंट्स दियाओ तक के या अपनिया एजक फैलो दूसरें जी लिए तक अजे बास्वेरा भी सजडीन शाखहा दी हलोर बास्वेरा भामा सजडीन ताज़ा शाखहा हलोर लचक केंदे हाले उना दिया पूंड जड़े ने अन छुए ने किसे ने नहीं छुए हाले उना दिया बाजू जड़े ने उना दे बाजुआ वेच कोई नहीं आया या किसे दे बाजुआ वेच नहीं गया अजे अनखेड़े फुला जाई हासेयां दी दक अनखेड़ा फुल गुंचे नू केंदे ने यानि हाले उना दी जड़ी शानों शोकते बेलकुल अनखेड़े फुल जैसी है अजे टोरा वेच चड़ दियां पींगा वाला जोर हाले उना दियां टोरां वेचे उना दियां चाहल वेचे चड़ दियां पीगां वाला जोर है यनि 7-9-10 साल दी उमर ही इस तरह दी हों दिये के मन्दा बड़ा एक्टेव बड़ा हुशे आर चलाक हूंदा कि अजये बड़ा है के लिए तना दा दे नमे नमे रंग यनि हाले सरफ ओप्धेव और ड़ा के इंजवाए का रही आर ने आज धल दिला वेचे सत्रा दा सुता सुता शूर आले उना दे दिला वेचे सुत्या होई या शद्रा ने जजबात ने खाइशाद ने या यानि ती टीनेज़ वही दाखल होंदें ते फिर एवले ज़जबात बैदार होंदें ने उको जो हार्मूनल चेंज़ इस तरह दिया होंदें ने कि फिर मेल और फी मेल बच्चे और बच्चिया नो काफी सारी तबदीली आना शुरूर हो जानी अजय सामा वेच से लियांदे सामा दी हवाड समयल तो केंदेने यदी हाले उना दी तावजजधा महवर और मर्गर सिर्फ उरसिर्फ होना दीए एज फैलो से लियाने या बेरेंट्स ने या पैन पराने या फिर एज फैलो से लियान जनी आठ नौदा साल दी उमर इस उमर तक हले इनना ज्यादा शवूर बेदार नहीं होंगा जारे जिस फैले निया नजमा ने उस फैले सोरे कार जाना ते फिर मिया बीवी वाले रिष्टे वेच बाज जान वाली सारी वारता दा जिकर एमद रही साब गेमे कर दे ने चड़ दी जवानी नाल चड़ गया पानी क्यांदा जेमें ही उनने टीन एज वेच पैर रखिया ते उदी चार्ड आली बदल गई नमे नमे जो बना दे नमे नमे चार्ड नमी नमी जो बन नमी जवानी चार्ड नहीं सी इस पास तो नहीं जोग शौगी नमे सी जिदनी ना रोल दे में किसे दिल गीर दी केंदा है अब ज़रा खियाल करी एना हुए तेरिया अदामा नाल तेरे प्यार मौबदना तेरे नाज नकरे नाल कोई दिल हार बैठे दिल तोड बैठे किकली कली नेक्स जी उस तो अगला स्टेप जिस वे ले कोई गबरू जवान मुंदा मतलब 18-19 साल दी उमर 16-17-18 साल दी उमर या अशिक जवानी वे जमस्ते इस लापरवाद इस शोफ चंचल अलट मुटे हार दी जिन्दगी दा इससा बन दा है उस वे ले जजबाती कैफियत की हों दी है सुफने वे जाके अडियों नी कोई शर्मा देको उन्ड कोल गया मेरा नरम कालजा दोल गया केंदा वे खो उनकी सूर्थे हाले के बन्दा इस सेज वे जखो दी अपने आपनाली गल्ना करन लग पैंदा खाबान लग पैंदे नी इसे तरह जी नेक्स्ट वे खो आखरी ये दा नजम दनाए सूरज दे दर्दी वो पढ़ना नजम नाल फिर तो अनोदा मतलब समझाना हो तू सूरज में दर्दी चनना विच्छियां कदमी तेरे अच्छा जी सूरज जमीन वास्ते के सहाथ तक ज़रूरी है तो अनो समझान भी ज़रूरत नहीं पढ़े लिखे हो सारे सूरज ना होए तोप ना होए ते जमेन डेड है पलोटो स्यारे होते उसी वेख लवो जिन्दगी दे कोई असार नहीं है यानि सूरज दर्दी वास्ते जमीन वास्ते सूरज इंतहाई ज़रूरी है विच्छियां कदमी तेरे जिस तरह दर्दी सूरज दे कदमा वेच बिच्छी होई है यानि सूरज उते डेपेंडेंटे सूरज दी रोशनी तोप है वेट दर्दी जिन्दा या अधरवाइस डेड हो जाएगी बिल्कुल उससे तरह औरत डेपेंडेंटे मर्द होते यानि एफी मेल डोमिनेटिंग नहीं बलके मेल डोमिनेटिंग सुसाइटी है ते इस मुआशरे वेच मर्द दा गल्बा है औरत कली सर्वाइव नहीं का सकती ओ जिन्दगी दे हर हिससे वेच मर्द होते डेपेंडेंटे कहनदी ये के तू मेरे वास्ते सूरज दा दर्जा रखना है मैं तेरे कदमा वेच बिछी होई है तू दे मेरे लू लू दे वेच पाल तेने डेरे कहनदी तू दे मेरे अंगांग वेच समा गया तूसी वेखो सूरज वाकई दर्दी दे अंगांग वेच समाया होया जिस फिले सूरज नहीं हो दा, रात हूं दी और रहते किस दैशत दालम हूं दा, सवेर दू जिसले फिर सूरज चड़दा है, दिन चड़दा है, तुसी वेखो एक जिन्दगी मतहर्रिक हो जान दी है, मैं किते हून, तू ही तू है, उलेने बस मेरे, कैंदी मेरी ते अपनी हातने तेरे, तरती तो मुराद औरत है, सूरज तो मुराद मर्द है, उसी वेख लगो, औरत अगर बेटी है, ते डिपेंडेंट है, वालिद हुते, सिस्टर है, ते डिपेंडेंट है, पाई हुते, बीबी है, ते डिपेंडेंट है, अपने खामन हुते, उसी वेखो पज उस वेले फिरो पुतर होते इंडिपेंडेंट होंदी है इस वास्ती ते साड़े हैं ते पुतर और नरीना उलाद भी खायश कीती जांदी जो कुछ तेरे देलवे चावे ओ मैंनू मनजूर एथो दी ओरत अगर सर्वाइव करना जांदी है जड़ा इकल बढ़काया जांदा है आज़ादी और तादी आज़ादी मेरा जिसम मेरी मर्दी बगएरा उन्यादी तो ओरते औरत उस तरह सर्वाइव नहीं कर सकती वह यह कहनदा पे आए जो कुछ तेरे देलवे चावे ओ मैंनू मनजूर यानि औरत अगर अपने आप नू सरंडर कर देवेगी ते फिर उसर्वाइव कर सकती है अगर औरत अगो तू तू मैं मैं करेगी ते फिर उकदी भी सर्वाइव नहीं कर सकती उसी वेखलब कई कारे से तरह युजट जांदेने जेद बास यह दी वज़ात हो पामे भड़के हेक नाल लाल है, पामे सोट दे दूर यानि और तु यस तरह तुसे ट्रेट करोगे, अच्छा ट्रेट करोगे तो अड़नाल अच्छी रहेगी, बुरा ट्रेट करोगे, बुरी हो और अपने शोर्दों को खातब करके कह रही है, जड़ा अपना पेका चाट आईए, अपने पेरेंट चाट आईए, पैट परा सब को चाट आईए कैंदी मैं ते तेरे रहमो करम होते हैं, और तेरे ते डिपेंड करता है, चुप चाप तेरे रहमो करम ते हैं तो एथे सिरफ यह दस्या है कि औरत दी की हैसियते, ओ फीमेल होन दे बावजूद भी, ओ दी कोई अपनी जाती हैसियत नहीं है, ओ अगर कोई हैसियत है, तो सिरफ मेल दी बज़त होई, मर्द दी बज़तों पिछाने जाने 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 जीए. नेक्स्ट जी, अपने अहद दा करब, अपने अहद दा दुख, एमद रही साब ने अपनी नजम तरिंजन, यानि किताब दा ना और नजम दा ना भी तरिंजन है, ओ दे वेचे दस्या है कि जिस फिल्या माइग्रेट करके आया जी, चवी साले दी उमर सी, और चवी साल दा नौजवान, बड़ा बाशओर नौजवान होंदा है, उस साब अच्छा बुरा महसूस कर सब दा है, और फिर ओही नौजवान अगर शायर भी होगे, यानि एक तो एज जजबाती उमर होंदी है, बड़ा अब्जर्वेशन वाली उमर होंदी है, ते फिर अगर अगर अग तकलीकी सलाहियत देती होए, ते फिर इस तरह दे मास्टर पीस तकलीकों देने, एक किताब, आज सतर साल बाद भी, एदी हैसियत मुसले में, और क्या में पाकिस्तान दे हवाले ना, बड़ी अनबाइस्ट हिस्ट्री के देविच प्रिजर्व होई है, उनने अपने मुश पाकिस्तान दे पांच दर्यावादा पाणी, रात वरगा, खून वरगा कर देता, हस्दा बस्दा पंजाब के में मातम कदा बन गया, नजम तरेंजन दे कुछ मिस्ट्रे मुलाइजा करो, के में कत्ता, के में तुमा, दर्दां वालिए माई, आज तरेंजनी फूड़िया चूड़े दे छनकारे, लोट लै गए बन जारे, हामा दे लंबूनी माई, आज कवारे हासे, जामा केडे पासे, अग्गे पिछे, सज्जे खब्वे, या कैदो या खेडे, जेना ने लखा हीरां लूटियां, लखा रांजे साडे, किन्नों सुनावा हाडे, बड़ी ची प्रोण वाला मुकाम है, के में कता, के में तुमा, कतना होंदा जी, चर्फा कतना, सूतर बनाना, तो अनुपता है, एक्टिव, पुझा आप दे लोग का दी एक्टिविटी सी, शाह सायन वाले लेक्चर वे तक्सीली तो अनुदर से, के में तुमा, तुमना होंदा है, ज प्रुई नो इस तरह तुम के बाद विच फिर उन्हों बट देगे ताग अबना है जन्द रोदे फिर बाद विच गरम कफ़े भी बन देगे के में कता के में तुम्मा दर्दा वालिये माई ए मेरी माँ ए दुख दर्द दा शिकार मेरी माँ नो इसले कोई फौथ हो जन्द आए ते बार लोग जड़े अफसोस वासते आंदेने पैंदेने दुआ कर देने उन्हों खूडी बेना केंदेने दाइत कें लोखियां से बोल्ल डियां हो बनी नहीं तो जो मात पाक से डियां से Um देज़ राजि़क्ता स्टेट दे ओ और थार बॉज़ कें पूरे बाजु वेच चूरया 절या वह रजा चार हुए अमिख बाताए पूरे बाजू रॉज़ जिल चूरी बाजु हुम बिचू शोख वाइट कलर दिया, येलो कलर दिया, घुलाबी कलर दिया ओ जड़ियां वाइट ने, ओ मेरिट खवातीन पांदियां ने जड़ियां शोख रंग ने, ओ अनमेरिट कुडियां जड़ियां लड़ मुट्यारा ने, ओ पांदियां चुड़े दे चंकारे चंकारा यनि चंकार आबास लुट लए गए बंजारे बंजारा कोण होगा है चुड़ियां चड़ा अनवाला ऐत्यों सूर्ते आलदास रही है उल्टे होर जमाने आए बुले शादी काफी के चुड़ियां चड़ा अनवाले ही चुड़ियां लुट तरह रहने थी लेकिन फिर संताली वेच की होया उना ही लोग का ने औरतां दे रेव की थे हिंदू औरतां दे सिख औरतां दे उना ने मुसल्मान औरतां दे रेव मतलब इस तरह मजब दे ना होते